नमस्कार, मैं हूं Home Cook Ruma और मैं करती हूं आपका स्वागत Dear food में। आज हम बनाने वाले हैं Grilled Hariyali mushroom, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। इसे हम बनाएंगे घर के गैस स्टोव पर, जो कि होने वाला है बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही आसान। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। Now join me, will cook together.
इसे बनाने के लिए हम ले रहे हैं बिल्कुल फ्रेश मशरूम्स और हमने इसका स्टेम बिल्कुल अच्छी तरह से नीचे से काट लेना है और इसे अच्छी तरह से पील कर देना है। इसका छिलका उतार लेंगे और इसी तरह से हमने सारे मशरूम्स के छिलके उतार लेने हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से पानी से धो लेते हैं। ये धुल चुका है। अब हम देख रहे हैं कि इसमें कुछ मशरूम्स काफ़ी बड़े-बड़े हैं, तो हमने उससे इस तरह से कट कर लेना है। सिर्फ बड़े मशरूम्स को ही हमने इस तरह से कट करना है। अब हम इसके मैरिनेशन की तैयारी करते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, दो हरा मिर्च लिया है मैंने, थोड़ा सा काजू लिया है और इसके बाद धनिया पत्ता लिया है और जितना धनिया पत्ता है उसका आधा मैंने पुदीना लिया है। अब हम इन सारी चीज़ों को मिक्सिंग जार में डालेंगे। तो चीज़ों को मैंने कट करके इसमें डाल लिया। अब एक चम्मच फ्रेश दही, ये खट्टा दही नहीं है, फ्रेश दही लेंगे। आधा चम्मच जीरा का पाउडर, आधा चम्मच धनिया का पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे कुछ इस तरह से। और इसके बाद हमने इसे मशरूम के ऊपर डालना है और बहुत ही आराम से इसे अच्छी तरह से मैरिनेट करना है ताकि मशरूम टूटे ना। बहुत अच्छी तरह से इसे मैरिनेट कर दीजिए। इसके बाद आप इसे पंद्रह मिनट से आधे घंटे तक फ्रिज में रख दिए या फ़ैन के नीचे। मैंने फ़ैन के नीचे रखा था। और इसके बाद हमने इस तरह से एक स्टील का जो सीख आता है उसे लेना है और उसमें मशरूम्स को अरेंज करना है। तो अच्छी तरह से अरेंज कर लिया है। बाकी बचे हुए मैरिनेशन को भी हमने इसके ऊपर लगाना है बहुत अच्छी तरह से। काफ़ी थिक कोटिंग करनी है हमने इसकी। इस तरह से हो गया है। अब किसी चीज़ की सपोर्ट से आपने इसे इस तरह से रखना है और या तो फ्रिज में या फ़ैन के नीचे से रखिए। और आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट रखने के बाद ये काफ़ी अच्छी तरह से हो गया और एक्सेस वाटर भी नीचे आ गया है। अब हम इसे ग्रिल करेंगे। तो हम ग्रिल को थोड़ा ऑयल लगा लेते हैं और उसके बाद हमने इसे ग्रिल करना है और हमने धीमी आंच में लो फ्लेम पर रखकर करना है। हमने चारों तरफ अच्छी तरह से पलट पलट कर इसे पकाना है और बीच बीच में इसमें ऑयल भी लगाते रहना है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और गैस पे भी ये काफ़ी अच्छी तरह से पक गया है, बिल्कुल नरम हो गया है। बस इसे अब हमें प्लेटिंग करनी है। तो प्लेट में आप इसे निकालिए।
इस तरह से। और आप इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, अपने पसंद के किसी भी सॉस या डिप के साथ। और साथ ही आप इसमें प्याज के स्लाइसेस और नींबू रखिए, उसके ऊपर मैंने काला नमक छिड़का है और बस ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी है। ट्रस्ट मी, ये बहुत ही फ्लेवरफुल, बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल है। बहुत पसंद आने वाला, आपको ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe and I see you in the next one. Till then keep eating and take care.